Adampur में उपचुनाव को लेकर सियासी जंग जारी है। सभी दल अपनी अपनी जीत का दावा कर रहे हैं तो कुलदीप बिश्नोई के बयान पर सियासत गर्म है। Aam Aadmy Party के नेता अनुराग ढांडा ने कुलदीप बिश्नोई पर जमकर निशाना साधा। अनुराग ढांडा से खास बातचीत की हमारे संवाददाता विकास बिश्नोई ने।
इस इस सवाल के साथ ही ये तीसरा अपमान हो गया adampur का, जो कुलदीप बिश्नोई जी ने पिछले 48 घंटे के अंदर किया है। उन्होंने इसका मतलब ये कहा, वो कहते हैं कि adampur मेरा परिवार है, वैसे तो वो ये बोलते हैं लोगों को दिखाने के लिए, लेकिन मानते वो ये हैं कि उनका परिवार ही पूरा adampur है, उनके परिवार के बाहर adampur है ही नहीं। तो मैं ये adampur के अपमान के बारे में उनसे सवाल पूछना चाहता हूं कि क्या उनको पूरे adampur में, जब वो चुनाव नहीं लड़ रहे थे उन्होंने फैसला किया, क्या उनको पूरे adampur में एक भी युवा ऐसा नजर नहीं आया, एक भी व्यक्ति ऐसा नजर नहीं आया जो विधायक का चुनाव लड़ सकता है? क्या सिर्फ उनके ही बेटे इस काबिल हैं? क्या सिर्फ उनके ही बेटे इतने पढ़े लिखे हैं? क्या सिर्फ उनके ही बेटे राजनीति में सब कुछ जानते हैं? क्या सिर्फ उनके ही बेटे जनसेवा कर सकते हैं? क्या सिर्फ उनके ही बेटे विधायक बन सकते हैं? उनको पूरे adampur में कोई और नजर नहीं आता। मुझे लगता है कि कुलदीप बिश्नोई जी के पैरों तले से जमीन खिसक गई है, वो लड़खड़ा रहे हैं इस राजनीतिक पिच पर, इसलिए एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक adampur की जनता का, adampur के लोगों का, adampur का अपमान कर रहे हैं वो ऐसा कह करके।
नया प्रेसिडेंट मिला कांग्रेस को, कुछ फर्क पड़ेगा सर इस चुनाव में? दूसरे कई राज्यों में चुनाव हो रहे हैं, उपचुनाव हो रहे हैं, वहां पर कुछ फर्क पड़ेगा इसका? कांग्रेस में कोई पॉजिटिव चीजें आएगी?
देखिए, मुझे लगता नहीं है, नेतृत्व की कोई सुनता नहीं है कांग्रेस के अंदर। कांग्रेस पार्टी इस वक्त खत्म होने के कगार पे आपस में लड़ रहे हैं। उधर भारत जोड़ो यात्रा चल रही है, इधर कांग्रेस तोड़ो अभियान चल रहा है। यहाँ कैंडिडेट अनाउंस होने से पहले किरण चौधरी जी ने कह दिया कह जी अपने आप जाने जो कैंडिडेट दे रहा है जीतेंगे कि हारेंगे। इसका मतलब वो अंदर अंदर उनके वर्कर्स हराने के लिए काम करें।
चलिए, शुक्रिया सर। तो ये थे अनुराग ढांडा जी, राष्ट्रीय सलाहकार हैं Aam Aadmy Party के, और साथ में राज्यसभा सांसद सुशील गुप्ता जी थे, हरियाणा के प्रभारी हैं। पहली बड़ी चुनौती है, तीखे सवाल इन्होंने पूछे हैं कुलदीप बिश्नोई से। कांग्रेस, इनका कहना है, टक्कर में कहीं नहीं है, मुकाबला भाजपा से है और Aam Aadmy Party के कैंडिडेट सतेंद्र सिंह अच्छे खासे मतों से जीतेंगे, क्योंकि यहाँ की जनता को अब तक कोई ऑप्शन नहीं मिला था, अब अच्छा ऑप्शन मिला है। तो जाहिर सी बात है शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार के मुद्दे पर यहाँ की adampur की जो जनता है वो मुहर लगाएगी। कैमरामैन अतुल के साथ मंडी adampur से विकास बिश्नोई।